जिला कलेक्टर आशीष मोदी के निर्देशानुसार अतिरिक्त जिला कलेक्टर राजेश गोयल की अध्यक्षता में सोमवार को विभिन्न विभागों के जिला स्तरीय अधिकारियों की साप्ताहिक समीक्षा बैठक का आयोजन कलेक्ट्रेट सभागार में किया गया। बैठक में अतिरिक्त जिला कलेक्टर ने विभिन्न विभागों की योजनाओं, कार्यक्रम व गतिविधियों से जुड़ी प्रगति रिपोर्ट की समीक्षा की और संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बैठक के दौरान एसडीएम गोयल ने मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मुश्ताक खान से ज़िले में कोविड की स्थिति के संबंध में जानकारी ली। साथ ही निर्देश दिए कि ज़िले में मौजूद ऑक्सीजन प्लांट की मॉक ड्रिल करवाई जाए। इस पर सीएमएचओ डॉक्टर खान ने बताया कि सभी ऑक्सीजन प्लांट अच्छी अवस्था में है तथा हर महीने इन प्लांट की मॉक ड्रिल भी करवाई जाती है। साथ ही उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि ज़िले में दवाइयों की कोई कमी नहीं है। एडीएम गोयल ने बैठक के दौरान ज़िले के प्रत्येक पात्र परिवार का मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में पंजीकरण करवाए जाने के लिए निर्देशित किया। उन्होंने सीएमएचओ डॉक्टर खान को निर्देश दिए कि ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी, चिकित्सा विभाग की टीमों तथा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के माध्यम से मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना की संपूर्ण जानकारी आम जन तक पहुंचाई जाए तथा योजना का व्यापक प्रचार प्रसार करे ताकि कोई भी पात्र परिवार योजना से वंचित न रहे। अतिरिक्त जिला कलेक्टर राजेश गोयल ने राजस्थान संपर्क पोर्टल पर लंबित प्रकरणों के संबंध में विभागवार प्रकरणों, लंबित प्रकरणों की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि राजस्थान संपर्क पोर्टल पर कोई भी मामले छह महीने से अधिक लंबित न रहे। साथ ही सीएमओ, पीएमओ, एम सजग पोर्टल, लाइन्स पोर्टल आदि पर लंबित प्रकरणों की नियमित समीक्षा करने को भी कहा। बैठक में सीईओ जिला परिषद doctor Shilpa Singh, ADM city Brahmalal Jat, उपखंड अधिकारी विनोद कुमार, नगर परिषद आयुक्त हेमाराम, सहायक निर्देशक सांख्यिकी विभाग बीएल आमेटा सहित समस्त जिला स्तरीय अधिकारी मौजूद रहे।